Hello दोस्तों, कैसे हो सभी। मैं हूं इरफान। इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक Indo Western Cutting करना बता रहा हूं। Indo Western कैसे कटिंग किया जाता है इस वीडियो में मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। Indo Western का मेजरमेंट है लंबाई अड़तीस इंच, शोल्डर सत्रह इंच, सीना चौंतीस इंच, पेट इकतीस इंच, हिप है पैंतीस इंच, कॉलर चौदह इंच, स्लीव का लंबाई है चौबीस इंच और इसका विड्थ है नौ इंच। इस मेजरमेंट का हम एक Indo Western Cutting करेंगे इस वीडियो में। कपड़ा हमने लिया है दो तीस, टू थर्टी। Indo Western का सबसे पहले हम बैक कटिंग करेंगे। बैक जो है वो जॉइंट वाला भी कट कर सकते हैं और विदाउट जॉइंट वाला भी कट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को विदाउट जॉइंट, बिना जॉइंट वाला बैक कटिंग करना बता रहा हूँ। ऊपर से एक इंच कपड़ा छोड़कर आपको स्ट्रेट कर लेना है, सीधा कर लेना है। ऐसे एक इंच कपड़ा छोड़कर हम इसको स्ट्रेट कर लेंगे। चेस्ट है चौंतीस इंच, आर्म होल डाउन करेंगे नौ इंच। ये नौ इंच आर्म होल डाउन है, इसमें सात इंच प्लस करके सोलह इंच पर स्टमक डाउन करेंगे। आर्म होल डाउन हमने नौ इंच किया है, इसमें हमने सात इंच प्लस करके स्टमक डाउन किया सोलह इंच पे। अब यहाँ से हम नौ इंच प्लस करके हिप डाउन करेंगे, हिप का मार्क लगाएंगे। तो सोलह है, इसमें नौ इंच प्लस प्लस करेंगे तो सोलह और नौ पच्चीस इंच, पच्चीस इंच पे ये हिप का सेंटर आएगा। लंबाई है अड़तीस इंच, अड़तीस इंच। दो सूत ज़्यादा मार्क लगाएंगे सवा अड़तीस इंच पे, यानी जितना लेंथ है उसमें वन फोर प्लस करना है। और इसमें हम मार्जिन रखेंगे दो इंच, तो सवा अड़तीस और दो सवा चालीस इंच, दो इंच हम बॉटम में मार्जिन रख रहे हैं। अब ये सेम मार्क लगाकर हम मार्क स्ट्रेट कर लेंगे। नौ इंच, सोलह इंच, पच्चीस इंच, सवा अड़तीस और ये दो इंच मार्जिन सवा चालीस।
कॉलर है चौदह इंच, जितना भी कॉलर है उसका पांचवा हिस्सा यहाँ लगाना है। जितना भी नेक है उसको फाइव से डिवाइड करके यहाँ मार्क लगाना है। तो कॉलर चौदह है, पांचवा हिस्सा करेंगे तो ये आएगा पौने तीन इंच। तो नेक विड्थ पौने तीन इंच। यहाँ से एक इंच ऊपर उठाएंगे ऐसे, और यहाँ से दो सूत डाउन करना है। शोल्डर है सत्रह इंच, सत्रह का आधा करेंगे साढ़े आठ इंच, और आधा इंच सिलाई के लिए मार्जिन नौ इंच। अब यहाँ नौ इंच है तो यहाँ भी नौ इंच ऐसे स्ट्रेट रखेंगे और क्रॉस बैक माइनस कर देंगे एक इंच। अब यहाँ हमने एक इंच ऊपर उठाया है तो यहाँ एक इंच ऐसे रखेंगे और शोल्डर डाउन करेंगे इसमें हम पौने दो इंच। चेस्ट इसका चौंतीस इंच है, थर्टी फोर है, तो शोल्डर डाउन करेंगे पौने दो इंच। अगर ये चेस्ट अड़तीस इंच होता, चालीस इंच होता तो हम दो इंच डाउन करते हैं। चेस्ट चौंतीस इंच है तो शोल्डर डाउन पौने दो इंच। यहाँ चेस्ट को फोर से डिवाइड करना है। सीना का चौथा हिस्सा करेंगे तो सीना चौंतीस इंच है, चौथा हिस्सा साढ़े आठ इंच, और यहाँ एक इंच लूजिंग देंगे, बैक में वन इंच लूजिंग, और यहाँ इसको ऐसे राउंड कर देना है। स्टमक है थर्टी वन इकतीस इंच, चौथा हिस्सा पौने आठ इंच, और यहाँ स्टमक में लूजिंग देंगे हाफ इंच, आधा इंच लूजिंग। हिप है पैंतीस इंच, पैंतीस का चौथा हिस्सा पौने नौ इंच और आधा इंच लूजिंग। यहाँ चेस्ट में हमने एक इंच लूजिंग दिया है और स्टमक में और हिप में आधा आधा इंच का लूजिंग दिया है। अब यहाँ टोटल जितना है इसमें पौना इंच प्लस करके नीचे घेर का मार्क लगाना है बॉटम में। तो ये टोटल सवा नौ इंच है, इसमें हम पौना इंच प्लस करेंगे तो ये आएगा दस इंच। ये सवा नौ और ये पौना इंच हमने प्लस कर लिया तो दस इंच।
अब यहाँ हम मार्जिन देंगे, तो इसमें हम मार्जिन रखेंगे एक इंच। आप ये मार्जिन सवा इंच भी रख सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ इंच भी रख सकते हो। डेढ़ इंच से ज़्यादा एक्स्ट्रा मार्जिन मत रखना, डेढ़ इंच मार्जिन बहुत होता है। तो कम से कम एक इंच मार्जिन और ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ इंच मार्जिन आप रख लेना। तो मैं मार्जिन रख रहा हूँ एक इंच। और इसमें हम ओपन रखेंगे यहाँ से, लंबाई इसका अड़तीस इंच है तो इसमें ओपन रख देते हैं हम तेरह इंच। ये यहाँ से ओपन आ जाएगा। बैक का मार्क कंप्लीट हो चुका है, इसको हम कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा एक दूसरा यूट्यूब चैनल है जिसका नाम है जी के सोहाना। डिस्क्रिप्शन में मैंने चैनल का लिंक दिया है जी के सोहाना यूट्यूब चैनल का। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखने के बाद जी के सोहाना यूट्यूब चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है। अब इसको हम कटिंग करेंगे। तो बैक कटिंग हो चुका है, इसको हम अब रख देते हैं और फ्रंट कटिंग करेंगे। अब हम यहाँ ये जो स्ट्रेट मार्क है, सीधा मार्क, इसी मार्क में इस मार्क को ऐसे रख लेना है। अब ये जो मार्क है इस मार्क को हम लगा लेते हैं ऐसे। इसको हम मेजरमेंट टेप से मेजरमेंट करके भी लगा सकते हैं और ऐसे भी रख के लगा सकते हैं। दोनों में से जैसे आपको इजी लगे वैसे मार्क लगा लेना। मेजरमेंट टेप से मेजरमेंट करके मैंने इससे पहले जितने भी वीडियो बनाए हैं उसमें बताया हुआ है आपको। तो इस तरह से मार्क को उठा लेना है। अभी हमने लंबाई का मार्क नहीं लगाया है, लंबाई का मार्क मैं अभी लगा के बताऊंगा आपको।
लेंथ लंबाई है अड़तीस इंच, एक इंच प्लस करके उनचालीस इंच पे मार्क लगाएंगे। जितना लेंथ है उसमें एक इंच प्लस करके मार्क लगाना है। यहाँ चेस्ट को फोर से डिवाइड करेंगे, सीना का चौथा हिस्सा करेंगे। सीना चौंतीस है, चौथा हिस्सा साढ़े आठ इंच। तख्ती माइनस करेंगे पौना इंच। सीना चौंतीस है, चौंतीस चेस्ट में पौना इंच तख्ती माइनस कर देना है। अब इसको मेजरमेंट करके ऊपर स्ट्रेट कर लेना है। अब यहाँ हम लूजिंग का मार्क लगाएंगे, तो लूजिंग का मार्क लगाने के लिए इसको मेजरमेंट कर लेना है। तो ये साढ़े नौ इंच है, साढ़े नौ इंच को ऐसा पकड़ लेना है और यहाँ इस वाले मार्क पे ऐसे रखेंगे। चेस्ट चौंतीस इंच है, चौंतीस का आधा करेंगे सत्रह इंच और यहाँ से हम लूजिंग देंगे। तो चेस्ट में लूजिंग हम रखेंगे पाँच इंच, तो पाँच का आधा करेंगे ढाई inch, two and half inch. ठीक है, ये पाँच इंच का लूजिंग आएगा। यहाँ इसको भी मेजरमेंट कर लेंगे, ये सवा आठ इंच है, तो सवा आठ यहाँ ऐसे रखना है। और स्टमक है इकतीस इंच, इकतीस का हाफ करेंगे फिफ्टीन एंड हाफ, साढ़े पंद्रह इंच। और यहाँ से लूजिंग देंगे तो स्टमक में लूजिंग देंगे चार इंच, तो चार का हाफ करेंगे दो इंच। स्टमक में चार इंच लूजिंग है तो चार का आधा दो इंच। अब यहाँ हम हिप को मेज़रमेंट करेंगे, ये सवा नौ इंच है, सवा नौ इंच को ऐसे पकड़ना है और यहाँ इस वाले मार्क पे ऐसे रख देंगे। हिप है पैंतीस इंच, पैंतीस का हाफ करेंगे साढ़े सत्रह इंच। और यहाँ हिप में भी लूजिंग देंगे हम चार इंच, तो चार का आधा मार्क लगाना है दो इंच। अब ये टोटल जितना है इसमें पौना इंच प्लस करके नीचे घेर का मार्क लगाना है। तो ये सवा दस इंच है, इसमें हम पौना इंच प्लस करेंगे तो ग्यारह इंच। ये सवा दस और ये पौना इंच प्लस।
अब यहाँ हम मार्जिन लगाएंगे। बैक में हमने मार्जिन रखा था एक इंच, तो फ्रंट में भी मार्जिन रखेंगे एक इंच। बैक और फ्रंट दोनों में सेम मार्जिन आएगा। अब यहाँ से पौना इंच पे मार्क ऐसे लगाना है और यहाँ शेप स्केल से ऐसे शेप कर देना है। इस वाले मार्क को कट कर देना है। बॉटम में मार्जिन हमने बैक में रखा था दो इंच, तो यहाँ फ्रंट में भी रखेंगे दो इंच। अब यहाँ कॉलर का हाला का मार्क लगाएंगे, तो कॉलर है चौदह इंच, पांचवा हिस्सा करेंगे पौने तीन इंच और इसमें पौना इंच प्लस करेंगे तो ये होता है साढ़े तीन इंच। ठीक है, पांचवा हिस्सा करके पौना इंच प्लस कर लेना है। एक इंच प्लस कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। इससे पहले मैंने बहुत सारे कटिंग के वीडियो में एक इंच प्लस करके बताया है, लेकिन अगर आप फार्मूले के हिसाब से कटिंग करना चाहते हो तो पौना इंच प्लस करना है, थ्री फोर। तो पांचवा हिस्सा कॉलर का पौने तीन इंच और पौना इंच प्लस हमने किया तो ये साढ़े तीन इंच। अब यहाँ से डाउन करेंगे, चेस्ट सीना चौंतीस इंच है तो चौंतीस में यहाँ से तीन इंच डाउन करेंगे, थ्री इंच, और यहाँ तीन इंच है तो यहाँ से पौना इंच ऊपर मार्क लगाएंगे। यहाँ से आधा इंच पे मार्क लगाना है, हाफ इंच, और शेप स्केल से ऐसे शेप करना है। यहाँ इसमें हम पिक बनाएंगे पौना इंच का, थ्री फोर। काज बटन का मार्क लगाएंगे तो यहाँ ये जो पिक का मार्क है यहाँ से डेढ़ इंच पे फर्स्ट काज बटन का मार्क लगाना है और इसमें हम छः काज बटन बनाएंगे, सिक्स बटन होल का मार्क लगाएंगे इसमें हम। तो यहाँ से हम सवा तीन इंच पे लगा रहे हैं, सवा तीन और ये साढ़े छः, सवा तीन, साढ़े छः, one two three four five six. अब यहाँ से हम शोल्डर डाउन करेंगे। तो शोल्डर डाउन हमने किया था पौने दो इंच बैक में, तो यहाँ भी हम शोल्डर डाउन करेंगे पौने दो इंच। अब यहाँ क्या करना है, यहाँ इसको ऐसे रखना है और यहाँ से वन सेंटीमीटर माइनस कर देना है, यानी बैक से फ्रंट एक सेंटीमीटर कम रहेगा, तीन सूत कम रहेगा। ये तीन सूत कम इसलिए रहेगा क्योंकि बैक में यहाँ नम देना है, फुलनेस देना है और ये देना ज़रूरी है। अब यहाँ से ढाई इंच पे मार्क लगाना है, टू एंड हाफ इंच पे ऐसे मार्क लगा लो आप। और अब इसको यहाँ ऐसे शेप करना है और इसको यहाँ से ऐसे शेप करना है, गोलाई करना है। अब यहाँ से हम वेल्स पॉकेट का मार्क लगाएंगे। तो डिस्टेंस रख रहे हैं डेढ़ इंच, सीना चौंतीस है तो वेल्स पॉकेट का मार्क लगा रहे हैं हम पौने चार इंच का। यहाँ से आधा इंच ऊपर एक मार्क लगाना है और एक इंच पे मार्क लगाना है और यहाँ भी एक इंच। तो फ्रंट का मार्क हमारा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ हम पॉकेट का मार्क नहीं लगा रहे हैं क्योंकि ये indo western है। पॉकेट का मार्क sherwani में लगाते हैं, sherwani में पॉकेट बनता है, indo western में पॉकेट नहीं बनता है। हाँ, किसी को अगर चाहिए, कोई कस्टमर डिमांड करेगा तो उसको पॉकेट बना सकते हैं। indo western में जो है पॉकेट नहीं बनाता हूँ मैं, क्योंकि indo western का लंबाई जो है कम होता है, नी लेंथ होता है या फिर घुटने से दो से ढाई इंच ऊपर होता है। sherwani का लेंथ जो है वो घुटने से नीचे होता है, तो sherwani में तो पॉकेट बनता ही बनता है। indo western में पॉकेट बनता भी है और पॉकेट नहीं भी बनता है। अगर किसी कस्टमर को पॉकेट चाहिए तो बनता है, नहीं तो पॉकेट indo western में नहीं बनता है क्योंकि indo western का लंबाई कम होता है, इसलिए मैं यहाँ पॉकेट का मार्क नहीं लगा रहा हूँ। तो मार्क हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको कटिंग करेंगे। यहाँ से आधा इंच सिलाई का मार्जिन छोड़ के कटिंग करना है।
तो बैक और फ्रंट कटिंग हो चुका है। अब हम स्लीव कटिंग करेंगे, बाजू की कटिंग करेंगे। यहाँ कपड़े को स्ट्रेट कर लेना है, सीधा कर लेना है। शोल्डर डाउन हमने किया था बैक और फ्रंट में पौने दो इंच, तो यहाँ भी शोल्डर डाउन करेंगे पौने दो इंच। चेस्ट चौंतीस इंच है, सिक्स से डिवाइड करके मार्क लगाएंगे। जितना भी चेस्ट हो उसको सिक्स से डिवाइड करके मार्क लगाना है। इस तो छठा हिस्सा पौने छः इंच, यहाँ से एक इंच ऊपर मार्क लगाएंगे। लेंथ चौबीस इंच है, एक इंच प्लस करके पच्चीस इंच में मार्क लगाएंगे। जितना भी लेंथ है उसमें एक इंच प्लस करके मार्क लगाना है। अब ये सेम मार्क लगाकर मार्क स्ट्रेट कर लेंगे, पौने दो इंच, पौने छः इंच, पौने पाँच इंच, पच्चीस इंच। यहाँ से एक मार्क लगाना है एक इंच पे, और यहाँ ऊपर भी एक इंच लगाकर इस वाले मार्क को स्ट्रेट कर लेना है। और अब यहाँ से मार्क लगाएंगे डेढ़ inch, one and half inch, और यहाँ भी डेढ़ इंच। और अब इस वाले मार्क से जितना हमने आर्म होल डाउन किया था उतना यहाँ मार्क लगाना है। तो आर्म होल हमने डाउन किया था नौ इंच, तो ये नौ इंच आपको यहाँ से ऐसे मार्क लगा लेना है। ये नौ इंच ये फिटिंग आस्तीन के लिए है। अगर आस्तीन थोड़ा ढीला ढाला चाहिए तो आधा इंच प्लस कर लेना, और आस्तीन थोड़ा स्लिम में चाहिए, टाइट में चाहिए तो फिर जितना हमने आर्म होल डाउन किया है उतना मार्क लगाना। तो आर्म होल डाउन हमने नौ इंच किया था, तो यहाँ नौ इंच हमने ऐसे मार्क लगा लिया। अब इसको हाफ एंड हाफ कर लेना है, एक बीच सेंटर लगा लेना है ऐसे।
और यहाँ से एक सेंटीमीटर अंदर सिलाई का मार्जिन जितना जाता है उतना यहाँ से मार्क अंदर लगा लेना है और इसको यहाँ इसमें मिला देंगे और इसको यहाँ इसमें मिला देंगे। अब इसको मेज़रमेंट करना है, ये जो डिस्टेंस जितना भी है इसका हाफ कर लेना है। तो ये ढाई इंच है, इसका आधा करेंगे सवा इंच। अब यहाँ से एक सेंटीमीटर ऊपर मार्क लगा लेंगे ऐसे। अब यहाँ क्या करना है, यहाँ से इसको ऐसे राउंड कर देना है, ऐसे गोलाई कर देना है। अब यहाँ हम बॉटम में मार्क लगाएंगे, तो इस वाले मार्क से बॉटम का विड्थ है नौ इंच, तो नौ का आधा करेंगे साढ़े चार इंच और यहाँ पौना इंच प्लस करेंगे थ्री फोर मार्जिन। यहाँ से इस वाले मार्क से एक इंच अंदर स्केल को ऐसे रखना है और ये यहाँ से ऐसे मार्क लगाना है, स्केल को ऊपर करना है ऐसे और फिर इसको यहाँ ऐसे मार्क लगाना है। यहाँ से ऐसे क्रॉस कर देना है दो सूत। और अब क्या करना है, यहाँ से आधा इंच नीचे डाउन करना है और यहाँ से आधा इंच ऊपर मार्क लगाना है क्रॉस करने के लिए। और यहाँ से हम बॉटम में मार्जिन रख रहे हैं ढाई इंच। आप ये मार्जिन कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो स्लीव का मार्क हमारा कंप्लीट हुआ है, इसको हम कटिंग करेंगे। कटिंग करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे कर देना। तो इसको हम कटिंग करेंगे। तो ये स्लीव कटिंग हो चुका है, तो हम ताल पीस कट करेंगे। अब ये वाला जो मार्क है इसको उठाकर यहाँ लेकर आना है।
यहाँ ये वाला मार्क लगाना है और ये वाला जो मार्क है इसको भी यहाँ ऐसे लगाना है, इस वाले मार्क को यहाँ लगाना है और ये वाला जो मार्क है इसको यहाँ ऐसे लगाना है। ठीक है, अब यहाँ हमने इसमें मार्जिन रखा है पौना इंच, थ्री फोर। तो पौना इंच का मार्जिन थोड़ा कम हो जाता है, तो हम इसमें दो सूत बढ़ा के कट करेंगे तो हमारा मार्जिन इसमें हो जाएगा एक इंच का। ताल पीस में दो सूत हम बढ़ाकर कट करेंगे कपड़े को तो एक इंच का मार्जिन आ जाएगा। एक इंच यहाँ मार्क लगा लेना है, एक इंच का इसमें मार्जिन है। अब इसको हाफ एंड हाफ कर लेना है, एक बीस सेंटर लगा लेना है। अब इसको भी हाफ कर लेना है। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पे कर दीजिएगा।